तो हलो नमस्तिया स्थेकार केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गए मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोवर्ड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक्डाउन हुआ जब ये लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोवर्ड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाय कि यहां पर जो है वो यहीं पर आएगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशिन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांच-शे किलमे बहुत अच्छा काम कर रहे अब पास दो था उनके पास गारी का तो वो गए उनको पोलीष ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पोलीष वाले से बात करते वे उन pound मास निकाल लिया तो पोलीष वालने का लिए तो उनको समझ में आगया कि जो नहीं चरना था उनने किया nhiều पर आए उन्होंने एक कहा नी बैयान की और मैंने थका कि यह जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वह यह आपने किया और है धिर बेवकूफी की चीज चीज़ डिमाग से नकल गया है। angry सच हूँ कि बात कर रहा हूँ तो मुभ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं इह अब जिसको ये बात समझ में नहीं आरी कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात और से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुक दाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका स्यम खो देना होप खो देना वो उससे बड़ी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमिन एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिंट है उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा जल्दी हमसे हो गए और जो नेगिटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को महले से शहर को शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मिन ने कि बाहर मत जाओ सोशल गैदरिंज ना करो यही खाया ना दोस्त यारों से ना मिलो isolation में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो, परिवार के साथ बग गुजारो इस सब किस के लिए, उनके लिए, नहीं, हम सब के लिए नमाज पढ़ना एक घर पे पड़ो, बुझा पाट करनी घर पे करो बच्वर में ये सीखाता कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना, अल्ला के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग, मनना तो एक दिन सब को है, लेगिन क्या कोई मनना चाहता है ये यहाँ पर आके, ये बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को, इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो Starting with your own family तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बता पुलीस का साथ देना, गورमेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में का म करते हों का साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो, जो के गورमेंट की बात नहीं सुन रहे क्यों। वह सही है, गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हो अगर आपके आक्शन सही होते हैं तो ये लॉकडाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे भाहर नहीं निकलते हैं रॉप्स में दोस्तियारों के साथ तो पॉलीस वाले आपके पुठ्टों पर डंडा नहीं मार आपको क्या लग रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सवा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोखा है, मास पहनो, क्लफ्स पहनो, अखेले जाओ, गवर्मिन ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा, आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स, नर्सिस, जो बैंक में काम कर रहे हैं, उनको करणोवारिस नहीं होगा, उनके परिवार को नह 18 गंटे काम कर रहे हैं, किस के लिए काम कर रहे हैं, आपके लिए काम कर रहे हैं, और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरिस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि ये बिमारी उंच नीच, जातपात, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर बड़ी उमर कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है वो निभा रहे हैं और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठ ले और वो भी आप नहीं निभा रहे हैं मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो उन्होंने निकलना शुरू करती है कवाल है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं पुलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रही हैं और बैंक में काम कर रहे हैं जिसके वज़े से आप अपने ATM और अपने अकाउंट से पैसे निकाल रहे हैं अपने खाने पीने के लिए आप उनकी भी जान को खत्रे में डाल रहे हैं यह कमार है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए नर्सेश आपकी जान बचाने के लिए आए और आपने उन्पे पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां? किस और भाग रहे हो? जिन्दकी के और भाग रहे या मौत के और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते है कि परिवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाए पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी फैली जानी है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के रिया आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पर लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वरवाप बड़े भाद वरवाप कि इतने भाद वर इतने तकत वरवाप कि आप अपने परिवार वालों को कांदा दोगे उतकी अर्ति उठाओगे कि इतना जिगर है आप तक यूँ आप यमराज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यूँ अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते है और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहें आप सैट करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि यह आगे ना पहले और दूआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे बन्यवाद